नमस्कार दोस्तों, अभी आप देख रहे हैं Dainiklive news24। आइए नजर डालते हैं आज की बड़ी खबरों पे।
गुप्त सूचना के आधार पर बीती शनिवार की देर रात सोनो पुलिस ने लूट की योजना बनाते कुल तीन लुटेरों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। सभी लुटेरों को सोनो थाना क्षेत्र अंतर्गत बेलंबा पंचायत स्थित मनरेगा भवन के पीछे गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तारी के दौरान उक्त लुटेरों से एक देशी कट्टा, एक गोली एवं दो मोबाइल बरामद किया गया है। गिरफ्तार लुटेरों में बैलहर थाना क्षेत्र अंतर्गत जोगियाटिलहा बदला गांव निवासी यमुना यादव का पुत्र रोहित कुमार यादव, लक्ष्मीपुर थाना क्षेत्र के मंगड़ार गांव निवासी संतोषी यादव का पुत्र मुकेश यादव एवं झाझा थाना क्षेत्र के करहरा गांव निवासी अख्तर अंसारी का पुत्र तस्वर अंसारी शामिल है। गिरफ्तारी अभियान में सोनो थाना अध्यक्ष राजेश कुमार के साथ सीआईटी सशस्त्र बल शामिल थे। बताते चलें कि गिरफ्तार तीनों लुटेरों को न्यायिक हिरासत में जमुई जेल भेज दिया गया है।